Hey guys, hi, welcome back to my channel guys. तो आज के इस वीडियो में गाइस यहाँ पे इस तरह के फेविकोल के डिब्बे का इस्तेमाल करेंगे हम। जो ऊपर वाला ढक्कन है, तो इस तरह का ढक्कन आप यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास खाली पड़ी हुई है तो मैं उसी का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पे इसको क्लीन कर लेते हैं। सबसे पहले जो भी उसमें ग्लू वगैरह चिपका हुआ है उसको साफ़ कर लीजिए इस तरह से। और यहाँ पे ऊपर की जो यहाँ पे इसकी निब निकली हुई है टेल, उसको हम ऊपर से निकाल देंगे इस तरह से। तो किसी भी शार्प चीज़ से कट कर दीजिए इसको। ये देखिए ये निकल गई है। और जब ये कटेंगे तो आप इसमें एक होल ऑलरेडी मिल जाएगा कट करने के बाद, तो उसी होल से हम इसकी फिलिंग करेंगे, तो आपको एक्स्ट्रा होल इसमें करने की ज़रूरत नहीं है। अब दूसरी जो चीज़ इस्तेमाल कर रही हूँ गाइज़ वो है मेरे पास इस तरह का थ्रेड, जो सिलाई मशीन में हम यूज़ करते हैं वो वाला थ्रेड मैं इस्तेमाल कर रही हूँ कॉटन का। आप चाहो तो रेशम वाली थ्रेड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस थ्रेड को हम 6 से 7 दोहरे इसको कर लेंगे, इस तरह से मोटे बना लेंगे, ये देखिए। और इसको हम बड़ी वाली सुई में इंटर करेंगे। तो ये देखिए गाइस, बड़ी वाली सुई मैंने इंटर कर लिया है। और यहाँ पे एक छोटी सी हम नॉट लगा देंगे नीचे की तरफ। और अब इसमें हम इस तरह से इंटर करेंगे ढक्कन में, और जो नॉट है उसमें हम सुई को एक बार इन करेंगे इसके नॉट के पास ही। और इस तरह से इसको नॉट को इन करते इन्हीं के बाद हम इसके नॉट को अंदर की तरफ ले आएंगे और इसको अंदर कर देंगे इस तरह से। और अब हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर इस तरह से थ्रेड को हमें इस पर चलाना है, इसको कवर करना है पूरी तरीके से थ्रेड से। तो थ्रेड का कलर ऑप्शन आप खुद से सेलेक्ट कर लीजिए कि आपको कौन सा थ्रेड कलर लेना है। इस तरह से आप किसी भी कलर के कपड़े के कलर का थ्रेड का बना सकते हो आप, कोई भी कलर आपको जो चाहिए। तो इस तरह से पूरा मैं कवर कर दूँगी। तो ये देखिए हमने पूरा कवर कर दिया इस तरह से। और जो धागा बचा था उसको ऊपर की तरफ निकालते हुए होल में से मैंने ऐसे ही छोड़ दिया इसको। तो धागे का बाद में हम इस्तेमाल करेंगे, इसलिए उसको कट नहीं करिएगा। यहाँ पे मैं बॉल चेन का यूज़ कर रही हूँ, इसमें मैं ज़्यादा चीज़ें नहीं लगाऊंगी, सिर्फ मैं बॉल चेन ही लगाऊंगी और पर्ल यूज़ करूँगी। बहुत इजीली यह मार्केट में आपको मिल जाएगा और ये 15 से 20 रुपये मीटर का होता है, 10-15 रुपये ही मिल जाएगा ये आपको। तो जहाँ पे भी इस तरह का सामान मिलता है वहाँ पे आप ये ले सकते हो वहाँ से। और इस तरह से ग्लू, फैब्रिक ग्लू का यूज़ कीजिए और इसको हम सेट करेंगे नीचे की तरफ पहले कॉर्नर पे।
इस तरह से। ये देखिए, और इसी तरह से मैं पूरा इसको कवर करूँगी जितना भी मेरा झुमके का एरिया है उसको। आपको अगर झुमका बनाना है तो झुमके का बेस रेडीमेड आपको मार्केट में मिल जाएगा, लेकिन यहाँ मैं कैप से बना रही हूँ। तो इस तरह से सेट करते हुए हमको पूरी की पूरी ढक्कन को कवर कर देना है ऐसे। तो गाइज़ ये देखिए, ये ऊपर तक मैंने फिल कर दिया इसको। इस तरह से कुछ करना है इसको। और इसमें जो है मैं 3 पर्ल का यूज़ कर रही हूँ। तो गोल्डन कलर का ही पर्ल मैं थोड़ी बड़ी वाली पर्ल ले रही हूँ। आपके पास कोई छोटी पर्ल है तो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसी तरह से इसमें इंटर कर दीजिए पर्ल को। ये देखिए तीनों को मैंने इंटर कर दिया है और बचे हुए धागे को हमें कट नहीं करना है, इसको इसी तरह से हम छोड़ देंगे। यहाँ पे मैं इस तरह के डब्बे का यूज़ कर रही हूँ जो फूड वगैरह मार्केट से आता है, उसमें मिठाई वगैरह का डब्बा जो होता है, या फिर इस तरह के आप किचन के डब्बे भी यूज़ कर सकते हैं कोई भी एक। और उन्हीं से मैंने ये गोल सर्कल छोटा छोटा कट, इसी तरह का गोल सर्कल आपको कट कर लेना है और बीच में हमें होल बना लेना है। तो ये देखिए बीचों बीच में मैंने होल कर लिया है इसको। अब अगेन मैं धागा ले रही हूँ जिस कलर से हमने स्टार्ट किया था, और उसी तरीके से मैंने कई दोहरे धागे मैंने सुई में लगा रखे हैं और इनको भी हम इसी तरीके से इस पर सेट करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से पूरा हम इसको फिल कर लेंगे। और थोड़ी थोड़ी दूर पे हमें, क्योंकि सर्कल है तो थोड़ी थोड़ी दूर पे हमें इसको फिल करना है प्रॉपर, इस बात का ध्यान रखिएगा। और इसको मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए बहुत इजी तरीके से ये इस तरह से फिल कर लेना है हमें। और धागे को एक दो बार ये इसी तरह से लगा के हमें कट कर देना है यहाँ पे।
तो गाइस देखिए इस तरह से मैंने सर्कल को कंप्लीट कर लेना है, इस तरह से कर लिया है और इसी तरह से करना है हमें। और यहाँ पे बीचों बीच में मैं एक पर्ल का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहो तो स्टोन का यूज़ कर लीजिए। तो बीचों बीच में पर्ल को मैं लगा रही हूँ और पर्ल के जो होल्स हैं उसको हम साइड साइड रखेंगे, ऊपर की तरफ नहीं रखेंगे। और यहाँ पे मैं अगेन बॉल चेन का यूज़ कर रही हूँ, तो बॉल चेन से ही हम इसको पूरी तरह से इसी तरह से कवर कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से कवर कर लीजिए पूरा। और ये ऊपर का जो टॉप है वो बन के रेडी हो गया है। और अब हम इसको आगे का प्रोसेस करते हैं। तो जो धागा हमने नीचे झुमके के बेस में छोड़ा था उसको हम अगेन सुई में डालेंगे। ये देखिए इस तरह से। और यहाँ पे नीचे की तरफ एकदम देख लीजिए आप, एकदम कॉर्नर पे जो धागा हमने लपेटा हुआ है उसी धागे में हमें सुई को इन करना है और 1 से 2 बार हमें इसकी स्टिचिंग करनी है। एक बात का ध्यान रखिएगा कि इसको लूज़ नहीं करना है धागे को। धागे को जब भी आप 2-3 बार चलाइएगा उसको अच्छे से खींच करके नॉट लगाते हुए चलाइएगा, नहीं तो ये अदरवाइज़ लूज़ हो जाएगा और मजबूत नहीं रहेगा फिर। और वहीं से हमें सीधे ऊपर की तरफ ले आना है, मतलब जहाँ नीचे लगाया आपने बेस उसी में सीधे ऊपर हम एकदम कॉर्नर पे ले आएंगे, उसके सीधाई में सुई को अंदर की तरफ निकालते हुए। और यहाँ पर हम हुक लगाएंगे। तो आप चाहो तो हुक लगा दो या फिर यहाँ पे स्टड आता है इसका इयररिंग का, वो भी आपको मार्केट में मिल जाएगा, या पुरानी इयररिंग का आप इस्तेमाल कर सकते हो, उसमें से निकाल सकते हैं। तो इस तरह की हुक का आपको यहाँ पे 2-3 स्टिचिंग में लगा देनी है और इसका लुक कुछ इस तरह से आएगा। थ्रेड का और कैप का इस्तेमाल करके ये बना हुआ है और बहुत ही रियली बहुत अच्छा लग रहा है। ये वीडियो अच्छी लगती है तो please like, subscribe, share and comment ज़रूर करिएगा। Thank you, bye.